हेलो फ्रेंट्स आप सभी के स्वागत है आपके अपने ही चैनल ऑली इंडिया स्टूटर में जिया तो सबसे बड़ी बात आप समने कमेंट किया और मैसेज किये की सार एक बार डॉक्यमेंट बता दिये तो आज यह वीडियो में आपको चैनल से बताएंगे जिसको ले जाना अनवार है अगर आपके पास यह चैनल आप से बताने चाहिए जैसा कि आप सभी जानते हैं हमारी चैनल सब्सक्राइबर होने के बाद तो हमारे चनल से ओफर दिये जा रहा है उसमें रिचार्ट से लेके फोन और टैबलेट दिया जाता है ठीक है अब बात कर लिए इसमें आप लोग कैसे पार्टिस्पेट करने के लिए आपको कुछ नहीं करने के लिए आपको वीडियो को लाइ आपको यहां पर गोसित किया जाएगा तो हमारे कल विडियो देख रहें तो आपको बहुत-बहुत है आप हमारे मेल इमेल करके हमसे रिचार्ज करने कर दिया जाएगा 1699 रुपय का बात कर लेते आज कास्व इसका चोटा सब को पता होगा लिकिन बहुत ही अच्छा कोश से आपको सबसे बड़ी बात है कि आपको हाइश कुल कि मार्स ले जानी होगी तो दोस्तों आपको बता दें कि सीघ्जी में मार्क शीट रिजट्स जो आपका रिजल्ट होता है शीजट के साथ आपको स्टिफिकेट मिल जाता है ठीक है और कहीं कहीं पर आपको बिल्कुल अलग अलग है तो आपको क्या करना होगा रिजल्ट और सर्टिफिकेट ले जाना होगा मनलब दोनों चीज को आप सेफली फाइल में पञेंग लिए क्लिए क्योंकि जब जरूवत पड़े ही आपको तुरंद मिलेगा नहीं थोड़ी दिक्कत हो जाती है तो अभी इस वीडियो को देखने बाद अपने ये डॉक्मेंट तैयार कर लिजे अब बात कर लेता हैं इंटरमेडियर किया मतलब आपको 12 की क्या कागज चाहिए तो 12 की आपको नवे Western टैम तो उनका certificate और यह जुड़ अलग अलग होगा तो ओनों अपना चेक कर लें कि दोनों उनका shooting है की नहीं थे यहलिकर दोस्तो आज को म scraping कर दो के जो डेट का आप लोग का मसला है वह हल कर दूँ है बिल्कुल बिल्कुल सांतीस आप लोग देख लीजीगा ठीक है आपको कुछ निकरना अगर तीर पर सी का सल्टिफिकेट आपका आपका जैसे फॉर्म भरा गया था वो जैसे मानी जो उसकी लास्ट डेट आपकी थी जो के तीस हो जाता है तो आपका स्रेटिफिकेट अमान नहीं होगा ठीक है मलब आपको 29 तारिक से पहले सी पास करना होगा ठीक है यह होगे तिरपलसी की बात अब बात कर लेते जाती प्रमारपत का मतलब आप सभी समझते हैं न ओबी सी अगर आपको एडिशनल कोटा क्या करेक्टिरिया थे आप लोगों ने नोटिफिकेशन में देख लिया होगा मलब यह तीनों के इस तीनों आपके पास सब्सक्राइब कर दिया जाएगा कि आप जूट लगाया है ठीक है वहां पर आप जब फार्म बढ़ते हैं कि आप एक टिक जरूर करते हैं कि जो भी कि मेरे तरफ से इनफॉर्मेशन जा रही है विल्कुल करेक्ट है अब लोग जब कंप्यूटर्स बढ़ते होंगे मां टिक करने को आता होगा वहां पर यह भी लिखा होता अगर कोई यहां पर हमारे तरफ से इनफॉर्मेशन गलत दी गई है तो हमारा पर फॉर्म तुरंत दिखाना पड़ता है यूपी के लोगों को ठीक है अब जैसे यूपी ते पहले सी वीडियो का हुआ था वहां पर कुछ लोगों ने अधर स्टेट से भी किया होगा तो उनके पास निवास परमार पाद अपने स्टेट का होगा तो आपको यहां यूपी के हैं तो आपको निवास दिखाना 100% पड़ेगा क्योंकि आपको इसी जरूरत पड़ेगी अब बात कर लेते हैं आयप प्रमार पत्थी आपको और मैं बता रहा हूं आयप रमार पत्थ आप लिजीगा ठीक है सब लोग रख लिजीगा आयप रमार पत्थ की जरूरत पड़ सकती है तो ऐस अब अब छाते हैं अब किरिकेट हो गया पत्तिकेट हैं गहें नगेर में पहुत कर घोएगा तो आप ज़रूर ले के वहां पर पास जाएगा थिके अगर आपके पास दिसबिलिटी मजलाब दिव्यांगाए कि तो इसका आपको एडिशनल कोटा मिल जाएगा तो आपकी रैंक सुदर सकती में आपकी रैंक उपर आ जाती है ठीक है अब बात कर लेते कि यह सब लेके जाएंगे तो और लास्ट में क्या क्या लेके जाना तो साथ भी चीज़ जो मैंने आप लिखना भूल गया वह यह है कि आपको ज अभी ना हो तो अभी खिचवा लिजेगा चार वाइट वैग्राउंड की फोटो रख लिए क्योंकि वैग्राउंड वाइट होना जरूरी रहता है कोई भी आप सरकारी उसमें आवेदन करते हैं तो आप मांगा जाता है ताकि फोटो में कुछ ना हो जाए इसलिए मैंने आपको बताए कि वाइट रख दीजे वाइट हाँ जगा चल जाता है ठीक कोई कलरफुल पीछे बैग्राउंड मत रखिया ताकि कोई भी दिक्कत का सामना आपको ना करना पड़ा है जब आपका डॉक्युमेंट वेरिफिकेशन आएगा ठीक है वीडियो अच्छी लग ल